Mata Sundri College में पढ़ाते हैं सर, इनका नाम है Siddharth Rathore और माइक्रो इकोनॉमिक के एक्सपर्ट हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका। क्या बढ़िया, एक तो हमको नौजवान एक्सपर्ट देख के मन मुदित हो जाता है, जब नौजवान पत्रकार नौजवान एक्सपर्ट। अरे वो भी बता देंगे भाई साहब, लबासना, वैसे भी लबासना आजकल गलत वजहों से खबरों में है, हैं?
लबासना नहीं है, वो डीओपीटी होना, लबासना की उसमें कोई इशू नहीं है, वो इशू डीओपीटी का है।
हाँ, और यूपीएससी का भी है।
यूपीएससी एक्चुअली में तो चलिए वो किसी और दिन करते हैं।
चलिए वो किसी और दिन चर्चा कर लेंगे। आप लबासना में लेक्चर देते रहिए, अच्छी चीज़ है, देश के भविष्य के ब्यूरोक्रेट निकल रहे हैं। ये बताइए, प्रदीप जी कह रहे हैं हमारे साथी कि किसान सम्मान निधि बढ़ जाती, छः आठ हज़ार किसान को देने से कोई फ़ायदा तो है नहीं बहुत ज़्यादा, थोड़ी बहुत मदद मिल जाती है। रिफॉर्म्स जो हैं कि वो अपनी एग्रीकल्चर में वेरिएशन लेके आएँ, उनको बेहतर सीड्स मिलें, बेहतर दाम मिले और उनकी जो ऑपरेटिंग कॉस्ट है वो घटे, जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट अगर बहुत ही इंडस्ट्रियल टर्म में कहें खेती की, उसको लेके कोई बड़ा ऐलान हुआ है क्या? एग्रीकल्चर सेक्टर कैसा दिख रहा है? सबसे पहले मैं चाहता हूँ किसानों पे बात।
देखिए, एग्रीकल्चर में ये बिल्कुल सही बात है कि मैं तो बिल्कुल अग्री नहीं करता कि आप किसान निधि में आप ज़्यादा पैसा दीजिए, क्योंकि इसमें क्या है कि आप एक तरीके से, मैं कहना नहीं चाहिए बट एक तरीके से आप रिश्वत दे रहे हैं कि भाई,
कह दीजिए, ये कहना नहीं चाहिए क्या होता है, जो सत्य है वो कहिए। शिक्षाविदों का, बुद्धिजीवियों का यही काम है।
तो आप रिश्वत दे रहे हैं कि ये दो हज़ार रुपये हर तीन चार महीने में ले लीजिए, बट उससे कोई फ़ायदा नहीं है। हम अगर देखें हमारा टेम्परेचर, ग्लोबल टेम्परेचर बढ़ रहा है, उसकी वजह से हीट वेव्स की वजह से हमारा एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी नीचे गिर रहा है। तो उसका सोल्यूशन क्या है लॉन्ग रन में? पचास पचास डिग्री टेम्परेचर हो रहा है इस वक्त हमारे हमारे सब कॉन्टिनेंट का। तो हमें बेटर सीड्स, हमें आर एन डी में इन्वेस्ट करना है, ऐसे सीड्स जो गर्मी हो सर्दी हो उसके अंदर वो काम उसका चल जाए। तो हमें ये शॉर्ट टर्म में नहीं सोचना कि हम किसान को शॉर्ट टर्म में पॉकेट मनी कितनी दे दें, हमें ये सोचना है कि अगले पाँच साल में उसको किस तरीके से बेटर सीड्स दें और उसको शिफ्ट करें। जैसे हरियाणा और पंजाब है, वहाँ के लोगों को, वहाँ के जो फार्मर्स हैं वो वाटर इंटेंसिव क्रॉप्स उगाए जा रहे हैं, वो वो चावल उगाए जा रहे हैं जो वहाँ पर उगना नहीं चाहिए, वो गेहूँ कर रहे हैं, जबकि और भी प्रोडक्ट्स हैं जो वहाँ पर उगाए जा सकते हैं।
क्रॉप वेरिएशन बहुत जी, हम आएंगे इस पे वापस।
क्रॉप वेरिएशन।
बताइए सर, ओवरऑल बजट पे पहली प्रतिक्रिया आपकी, अर्थशास्त्री महोदय।
देख, एक और चीज़ जो यहाँ अभी डिस्कस नहीं हुई है वो है एंजल टैक्स। स्टार्टअप्स के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टार्टअप्स के लिए एक एक हमारा इशू था, स्टार्टअप्स कह रहे थे कि हमारे ऊपर एंजल टैक्स लग रहा है। अब मैं आपको एग्जांपल दे के समझाता हूँ ये एंजल टैक्स क्या होता है। नाउ आपने मेरी कंपनी, मेरी कोई कंपनी है, आपने कहा कि मैं आपकी मेरी कंपनी का दस परसेंट खरीदना चाहता हूँ और आप मुझे एक करोड़ रुपए देंगे, तो उसके हिसाब से मेरी कंपनी की वैल्यू हो गई दस करोड़ रुपए। उस दस करोड़ का आप एक करोड़ रुपए दे के दस परसेंट खरीदना चाह रहे हैं। अब सरकार कहती है ये मार्केट वैल्यू जो होनी चाहिए इस कंपनी की वो होनी चाहिए सिर्फ पाँच करोड़ रुपए। तो आपको दस परसेंट के लिए आपको पचास लाख रुपए देने थे, आप दे रहे हो एक करोड़ रुपए। तो एक्स्ट्रा जो पचास लाख जो कंपनी को, जो मेरी कंपनी को फायदा हुआ है उस पर टैक्स लगता था तीस परसेंट एंजल टैक्स।
वो अब सरकार ने ख़त्म कर दिया, जिसकी वजह से अब जो स्टार्टअप्स हैं उनके लिए फंडिंग बड़ी आसान हो जाएगी। ये बहुत एक प्रॉब्लम हो रही थी, इसको बोलते हैं।
मतलब नौकरी छोड़ो कंपनी खोलो।
बिल्कुल बिल्कुल, यही यही है नौकरी। इंडिया में अगर नौकरी नहीं मिल रही तो अब आप कंपनियां खोलो अपनी और उसमें आप स्टार्टअप करो और उसमें आपको पैसा।
मतलब आप भी मान रहे हो नौकरियां नहीं मिल रही हैं।
नौकरियों का तो इशू है, तभी तो इतना इतना बवाल मचा हुआ
चौराहों पे बैठ के राजनीति और क्रिकेट पे बहस करने में खर्च हो रहे हैं और व्हाट्सएप ग्रुप से। हाँ
बिल्कुल, और आने वाला टाइम एआई का है और जिसके अंदर आपका और नौकरियां जाएंगी। जो आप ये अपना प्रोडक्शन हाउस खोला हुआ है, ये सारा तीन जने मिलके पूरा प्रोडक्शन हाउस चला लेंगे एआई के माध्यम से। तो यहाँ नौकरियां जाने वाली हैं बहुत सारी
नहीं, इसमें एक करेक्शन कर दूं, इसमें एक करेक्शन कर, एआई नौकरियां नहीं लेगा, जो एआई जानते हैं उनकी नौकरियां बची रहेंगी और इनके मैं पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई कर दूंगा।
जो एआई नहीं।
तो Lallantop के अलावा और भी चीज़ें खोलूंगा, Lallantop में किसी की नौकरी नहीं जाएगी मेरे संपादक रहते हुए।
बिल्कुल बिल्कुल, तो आप
एआई आए या तिड़ी लिड़ी धप्पू हो जाए ऐसी की तैसी।
<laughs> तो आपको रीस्किलिंग करनी है, अपनी वर्कफोर्स की स्किलिंग करनी है।
री स्किलिंग करनी, जी बिल्कुल।
बिल्कुल, तो हम लाइफ लॉन्ग लर्नर, बिल्कुल आप लाइफ लॉन्ग लर्नर रहेंगे।
हम हम दस और Lallantop खोल देंगे ना।
इसी तरीके से आप बताइए कि कैपिटल एक्सपेंडिचर कहाँ हमको इफेक्ट करती है।
अच्छा उपासना जी, इसके लिए मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ। सपोज मैंने आज आपको एक लाख रुपए दिए, अब आपके पास दो ऑप्शन है। एक लाख रुपए लेके आप इसको अपनी एजुकेशन में लगा दें और उससे आपको कुछ फ़ायदा होगा, या एक लाख रुपए का आप जाके एक मोबाइल खरीद लें आईफोन। आपको क्या लगता है आपको किस में फ़ायदा होगा?
एजुकेशन में लगाऊंगी मैं तो।
एजुकेशन में क्यों लगा रहे हैं? एजुकेशन में आपको पता है आपने ये एक लाख रुपए लगाए तो ये मेरे लिए कैपिटल है, मैं अपने अंदर इन्वेस्ट कर रही हूँ और वो इन्वेस्ट करके मुझे लॉन्ग टर्म में मेरी जो इनकम होगी वो और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो आप इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन ना करके कि मुझे अभी मज़ा आ जाए एकदम से। दूसरा ऑप्शन क्या है कि मुझे अभी एकदम से इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन हो गया कि मेरे हाथ में मोबाइल आ गया, बट वो और खर्चा पैदा करेगा। तो रेवेन्यू अगर अगर आपने आपके पास एक लाख रुपया अगर आप उसको कैपिटल एक्सपेंडिचर में डालते हैं तो वो आगे जाके ढाई लाख रुपए बन जाएगा जीडीपी में। बट इसी को अगर आप रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में करते हैं, अगर आप ऐसे डे के डे टू डे खर्चों में करते हैं तो वो
रेवेन्यू एक्सपेंडिचर फिर अब अटक जाएगी सुई।
रेवेन्यू एक्सपेंडिचर मतलब आपके आपके ऐसे डे टू डे खर्चों में आपने उसको यूज़ कर दिया तो वो जो है वो आपके एक लाख रुपए जो है एटी एट थाउजेंड रुपीज़ हो जाएंगे। तो इसीलिए हम कहते हैं कि हमारा फोकस जो होना चाहिए वो कैपिटल एक्सपेंडिचर पे होना चाहिए, वो लॉन्ग टर्म में इकोनॉमी के लिए बहुत अच्छा है। तो जो मैं इनिशियली बात कर रहा था कि सरकार जो ये सम्मान निधि देती है आ, किसानों को, तो वो एक तरीके का रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के ये लोग दो हज़ार रुपये और मुझे वोट कर दो, वो उस टाइम तो किसान को अच्छा लगेगा, बट लॉन्ग टर्म में किसान को क्या चाहिए कि मेरे लिए सीड्स अच्छे पैदा किए जाएं, मेरे लिए इरिगेशन जो है वो बेटर की जाए। तो ये सारी चीज़ें कैपिटल एक्सपेंडिचर होती है। अब आपने बात करा कि कैपिटल एक्सपेंडिचर में प्रॉब्लम क्या हो रही है। ना पिछले तीन से चार सालों में जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो सरकार करे जा रही है और सरकार कह रही है इस होप में है कि कॉर्पोरेट सेक्टर आके भी कैपिटल एक्सपेंडिचर करेगा। बट मैं आपको कुछ आंकड़े बता देता हूँ। दो हज़ार उन्नीस से लेके दो हज़ार तक कॉर्पोरेट का जो प्रॉफिट है, सरकार ने 2019 में निर्मला सीतारमन जी ने ड्रीम बजट दिया था, जिसमें उन्होंने टैक्स रेट जो था कॉर्पोरेट्स का बहुत ज़्यादा गिरा दिया। उसके बाद से कॉर्पोरेट्स का जो प्रॉफिट है, प्रॉफिट बिफोर टैक्स, वो 400 गुना हो चुका है। बट जो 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 एम्प्लॉयज़ हैं उनकी जो सैलरी है वो सिर्फ तैंतीस गुना, तैंतीस परसेंट इंक्रीज हुई है। तो
मतलब कंपनीज का जो मुनाफा है वो 400 परसेंट तक बढ़ा है और जो एम्प्लॉयज़ हैं उनकी सैलरी उस हिसाब से नहीं बढ़ी है।
तो कॉर्पोरेट्स जो है वो इन्वेस्ट नहीं कर रहे। और कॉर्पोरेट्स क्यों नहीं इन्वेस्ट कर रहे? कॉर्पोरेट्स कह रहे हैं कि अभी मार्केट में डिमांड नहीं हो रही है। डिमांड क्यों नहीं हो रही है मार्केट के अंदर? क्योंकि लोगों के पास पैसा नहीं है। इसीलिए सरकार का एक मेजर एम्फेसिस है कि एक कॉर्पोरेट्स को बोलो कि नौकरियाँ दिलाएँ। तभी आप देख रहे हो कितना ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट पे, पहले आप प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव के बारे में बात करते थे, कॉर्पोरेट को कह रहे थे आप प्रोड्यूस करो, अब आप कह रहे हो कॉर्पोरेट को बॉस मुझे प्रोडक्शन के अलावा मुझे ये भी देखना है आप नौकरियाँ कितनी पैदा कर रहे हो, क्योंकि लोगों को नौकरियाँ मिलेंगी, नौकरियाँ मिलेंगी तो आमदनी होगी, आमदनी होगी तो लोग खर्चे करेंगे और उसकी वजह से अगर आपका जीडीपी और ज़्यादा बढ़ेगा तो वो आपका, और जब वो खर्चे बढ़ेंगे तो कॉर्पोरेट सेक्टर फिर और सारे प्रोडक्ट्स बना पाएगा। तो ये लाइन ऑफ थॉट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है और इसके लिए कैपिटल एक्सपेंडिचर बहुत ज़्यादा अहमियत रखता है हमारे उसके अंदर। और पिछले कुछ सालों से बढ़ता हुआ जा रहा है और अभी भी इंटरिम बजट और अभी भी कंपेयर करो तो सिमिलर लेवल पे ही है, तो मैं ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहा था कि बहुत ज़्यादा कुछ बढ़ जाएगा।
अब हम बात करते हैं बजट की, मतलब बजट एज इन की कमाई हमारे पास, जैसे हम अपना बजट देखते हैं साल भर में कि मेरी सैलरी आ गई है, मान लेते हैं चालीस हज़ार रुपये आ गई है, मेरा खर्चा हो गया पचास हज़ार का, दस हज़ार का मेरा घाटा है। इसी तरीके से सरकार भी इस बजट के ज़रिए अपनी कमाई बताती है कि मैं वित्त वर्ष जो जुलाई से लेके अभी तक मार्च तक के जो महीने बचे हैं, इन महीनों में मेरे पास यहाँ यहाँ से मुझे कमाई हो सकती है और इन इन चीज़ों में मैं वो कमाई को खर्चा कर सकता हूँ। उसके बीच का जो अंतर होता है उसको हम कहते हैं फिस्कल डेफिसिट कहते हैं। अब जब सरकार ने यहाँ पर कमाई बढ़ाने के लिए भी बहुत ज़्यादा उसके पास फिस्कल डेफिसिट का जो टारगेट रखा है उसने 4.9 पे रखा हुआ है, मतलब कह दिया है कि हमारा घाटा कम होगा, ठीक है, और उसके खर्चे भी बढ़ गए हैं। जैसे ये जो स्कीम्स का अनाउंसमेंट हुआ है उसमें भी उसके खर्चे लग गए हैं। इसके बावजूद सरकार को कॉन्फिडेंस कहाँ से आ रहा है कि उसका घाटा कम होगा, ये समझा दीजिए हमको।
देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट आपने सवाल छेड़ा और इसमें मैं थोड़ा सा आपको डिटेल में बताऊंगा। सबसे पहले समझिए कि जब बजट का आपके पास डेटा होता है तो वो लाख करोड़ में होता है। लाख करोड़ का मतलब क्या होता है? एक लाख करोड़ का मतलब ten raise to the power twelve, तो ये आपका एक लाख करोड़ है। अब, अब हम सरकार का बजट देखते हैं। हम कह रहे हैं सरकार की जो टोटल आमदनी हो रही है एक साल के अंदर वो 48 लाख करोड़ है। तो आप इसको मान लीजिए कि 48 रुपीस, मान लीजिए कि सिंपल सिंपल भाषा में आपको अड़तालीस रुपए आपको मिल रहे हैं। अब उस अड़तालीस रुपए में 16 रुपए आपने बोरो करे हैं, 16 रुपए आपके पास कम इनकम है। आपके पास जो इनकम थी सिर्फ बत्तीस रुपए की थी, आप खर्चा कर रहे हैं अड़तालीस रुपए का, तो दैट मीन्स सोलह रुपए जो आपने करे हैं वो बोरो करे हैं। अब पॉइंट इज कि आपने ये जो बत्तीस रुपए जो आपने रेज किए, जो आपने खुद के आपके बत्तीस रुपए थे, ये कहाँ से आए? इसमें से छब्बीस रुपए जो आए हैं वो टैक्स और नॉन टैक्स हैं। बट सबसे इंपॉर्टेंट आर जो सरकार कर रही है और जो सरकार अलग तरीके से कर रही है वो है वो डिविडेंड उठा लेती है। जैसे इस साल आरबीआई से उन्होंने दो लाख करोड़ रुपया उठा लिया। तो अब ये बिमल जलान कमेटी के अगेंस्ट भी है कि आरबीआई पैसा कमा रहा है और वो सरकार को सीधा दो लाख करोड़ रुपए दे देता है और सरकार फिर उससे खर्चे कर रही है। तो आपका जो सवाल था कि सरकार खर्चे कैसे कर रही है, तो डिविडेंड जो है एक बहुत मेजर फोकस है।
ये ये सवाल बहुत लोगों, जब भी डिस्कशन हो रहा था तो ये आरबीआई के उस डिविडेंड का बहुत बार जिक्र हो रहा था कि आरबीआई ने अपने हिस्से की, आरबीआई की जो डिविडेंड ये होता है कि कंपनियां अपनी कमाई करती हैं, हिसाब किताब करती हैं, प्रॉफिट के बाद भी इतना ज़्यादा अमाउंट बच जाता है कि लगता है सरप्लस में बहुत एक्स्ट्रा बांट दो अपने शेयर होल्डर्स में। जैसे कंपनीज बांटती हैं वैसे आरबीआई बांटती है और उसकी इकलौती शेयर होल्डर जो वो सरकार है, तो सरकार को डिविडेंड दे देती है। लेकिन सवाल ये है सर कि ये डिविडेंड परमानेंट नहीं रहने वाला, ये कमाई आपकी लगातार आरबीआई से आप उम्मीद नहीं कर सकते, वो तो ऑप्शनल है कि उसको हो गई कमाई तो उसने दे दी। आप उसको एक फिक्स इनकम मान करके आपने, क्योंकि पंचवर्षीय पाँच साल वाली स्कीम्स निकाली हैं, जो भी प्रोजेक्ट्स हैं, स्कीम्स हैं, सिर्फ अकेले इसके दम पर आप कैसे कमाई को पूरे अपने फुलफिल करेंगे?
नहीं नहीं, सिर्फ इसके बलबूते पे नहीं है। तो ये फिक्स, एक फिक्स मेजर है इस साल का कि अच्छा हमें कहीं से पैसा नहीं हो रहा तो हमने यहाँ से ज़्यादा डिविडेंड मांग लिया और आरबीआई दे भी देगी क्योंकि वो सरकार की एंटिटी है, तो वहाँ से आपके आ गया। अब आप टैक्स से फिर पैसा उठाइए कि या फिर डिसइन्वेस्टमेंट से पैसा उठाइए। तो अगर इस साल आप इससे कर रहे हैं तो अगले साल आप कहेंगे कि सरकार की कंपनीज का कुछ परसेंटेज बेच देंगे और उसके बाद आप वहाँ से पैसा उठा लेंगे।
इस बार डिसइन्वेस्टमेंट का जो टारगेट होता है वो भी शायद इस बार नहीं दिया गया है।
इस, इस बार कोई डिसइन्वेस्टमेंट का टारगेट टारगेट नहीं है क्योंकि पिछले कई साल से सरकार डिसइन्वेस्टमेंट का टारगेट देती है और बिल्कुल पूरा नहीं कर पाती।
मतलब जो हल्ला होता रहता है कि सरकारी कंपनियां बेच दी जाएंगी, बेच दी जाएंगी, सरकार ने छोड़ दिया, नहीं बेचेंगे,
बट ये भी बहुत गलत बात है क्योंकि इस वक्त अगर आप स्टॉक मार्केट की वैल्यूएशन देखें तो स्टॉक्स अपने पूरी चरम सीमा पे हैं। ये बिल्कुल करेक्ट टाइम होगा अगर आपको डिसइन्वेस्ट।
खुद ही के पैर पे कुल्हाड़ी मार ली है सर।
देखिए देखिए इसमें क्या है, वहाँ डिसइन्वेस्टमेंट और एसेट मोनेटाइजेशन में थोड़ा सा डिफरेंस है। मैं आपको डिफरेंस बताता हूँ। सपोज हमारे पास एक बहुत बड़ा पोर्ट है या बहुत बड़ा रेलवे, रेलवे के पास बहुत ज़्यादा लैंड होती है, पोर्ट के पास बहुत ज़्यादा लैंड होती है, तो आप उसमें क्या कर रहे हैं, आप उसको बेच नहीं रहे हैं लैंड को। यूजुअली डिसइन्वेस्टमेंट में क्या होता है कि आप बेच देते हो, कंपनी को बेच देते हो या कंपनी का ओनरशिप बेच देते हो। एसेट मोनेटाइजेशन के अंदर आप क्या करते हैं, आप लीज पे दे रहे हो, जो लीजिंग मॉडल होता है कि मैंने निन्यानवे साल के लिए इतनी लैंड अपने आगे लीज पे, ओनर मैं ही हूं, ओनर सरकार ही रहेगी एसेट मोनेटाइजेशन में, बट आपने लीज में एक तरीके से उसको आगे दे दिया और लीज का आपको पैसा मिल गया
मतलब एक्स्ट्रा संपत्ति जो रखी थी उसको लीज पे देके एक्स्ट्रा कमाई हम कमा रहे हैं।
वो एसेट मोनेटाइजेशन है। बट अगेन सरकार उस विषय में भी ज़्यादा आगे नहीं बढ़ पाई है और डिसइन्वेस्टमेंट में भी ज़्यादा आगे नहीं बढ़ पाई है, और तो इसीलिए वो डिविडेंड पे आज की डेट पे रिलाई कर रही है। इस साल डिविडेंड पे हो सकता है, अगले साल कुछ और करना पड़ जाए उसको, क्योंकि आप टैक्स से इतना ज़्यादा पैसा नहीं उठा सकते, क्योंकि एक एक चीज़ होती है टैक्स इलास्टिसिटी, एक परसेंट टैक्स बढ़ाने की वजह से मेरे साथ कितना रेवेन्यू और आ जाएगा, तो टैक्स इलास्टिसिटी भी एक लिमिट है, आप कितना पैसा बढ़ा लोगे टैक्स।